नमस्कार। 8 मार्च हम हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। दोस्तों, आज हम इस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं कि इनोवेशन और डिजिटल टेक्नोलॉजी, इसका जेंडर इक्वलिटी पर कितना महत्वपूर्ण रोल है, क्या इफ़ेक्ट है, और इसके लिए हम विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े हुए लोग, चाहे वो रंगमंच से हो, सिनेमा से हो, कुकिंग से हो, टेक्नोलॉजी से हो, उच्च पद पर आसीन महिला अधिकारी हों, इनसे आपको रूबरू कराने जा रहे हैं। तो चलिए हम मिलते हैं। अक्षिमा, जैसे कि हम जानना चाहेंगे और हमारे दर्शक भी बहुत इंटरेस्टेड हैं, जानना चाहेंगे कि आपकी फील्ड जो है उसमें आप अपने जो अनुभव आपको मिले वो प्लीज़ थोड़ा साझा कीजिए।
तो जब मैं रायपुर में थी, मैंने यहाँ से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करा B S N fashion designing में। तो मैंने सोचा मैं आगे की और पढ़ाई कर सकती हूँ, टेकिंग एक वन ईयर का ब्रेक। फिर मैंने डिसाइड किया मैं पुणे जाके और कोर्सेज़ करूँगी।
बिल्कुल।
तो मैं फ़ैशन स्टाइलिंग का कोर्स कर रही थी। थ्रू देन टेक्नोलॉजी जब मुझे पता चला ऐसा भी कोई फील्ड है, तो मेरे कॉलेज में एक इंटरव्यू हुआ छोटा सा। तो मैंने बोला कि ये इंटरव्यू तो मुझे देना है क्योंकि मैंने लाइफ में कभी कोई इंटरव्यू नहीं दिया है।
राइट।
तो आई बार्ज इन टू it और मैंने इंटरव्यू दिया। सो डेढ़ सौ बच्चे बैठे हुए थे उस इंटरव्यू में, छः बच्चों का सिलेक्शन हुआ, उसमें से एक मैं थी।
ओके।
तो he was the designer of Bajirao Mastani, जिनके अंडर में मेरा सिलेक्शन हुआ, चंद्रकांत सोनावने एंड अजय कुमार।
ओके।
तो उनके साथ जो मेरी पहली मूवी थी वो पद्मावत थी जो मैंने करी। उसके बाद धीरे धीरे पद्मावत के बाद काम लोगों ने देखा मेरा, उनको काम अच्छा लगा, फिर मुझे राज़ी मिली, राज़ी के बाद मुझे कलंक मिली, तख्त मिली।
ओह!
मैंने मतलब धीरे धीरे करके अपनी एक पहचान बनाई इंडस्ट्री में and I am very happy कि मुझे सब जगह से सपोर्ट मिला, मेरे पेरेंट्स से सपोर्ट मिला। In industry every senior who can support me very well, उन्होंने मुझे सपोर्ट किया। All big designers call me करके yes please come work with us. So It it is a very beautiful journey.
Abhishek Chaudhary जो हैं छत्तीसगढ़ के पहले रंगकर्मी हैं जिनका चयन राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय वाराणसी में हुआ और ये अब रायपुर में नाट्य और सिनेमा से जुड़ी हुई संस्था के अध्यक्ष हैं, जो युवाओं और बच्चों को नाटक से विधा से परिचित करा रहे हैं। तो स्वागत करते हैं हम अभिषेक चौधरी जी का। स्वागत है अभिषेक जी।
शुक्रिया, धन्यवाद।
अभिषेक जी, जैसे कि हम अपने दर्शकों से बात कर रहे थे कि डिजिटल टेक्नोलॉजी और इनोवेशन इसका बहुत सब डे टू डे लाइफ में इम्पोर्टेंस बढ़ गई है। तो आपकी जो नाटक से, रंगमंच से संबंधित है, इसमें आपके अनुभव कैसे रहे?
रंगमंच में इस समय ऐसा है कि बहुत से प्रदेश हैं, बहुत सी जगह हैं ऑल ओवर इंडिया, जहाँ पे टेक्नोलॉजी को ख़ास तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। एक समय ऐसा था जब कई लोग इसको क्रिटिसाइज़ करते थे कि थिएटर को सिर्फ थिएटर रहने दीजिए, उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें टेक्ना टेक्निकली मतलब फ़िल्म तो हम देख ही रहे हैं, तो उसमें थिएटर में आप रंगमंच में और क्यों इस तरह की चीज़ें डाल रहे हैं। तो कुछ लोगों ने उसकी मतलब उस तरह से क्रिटिसाइज़ भी किया, पर फिर भी क्योंकि हम शायद उस बीच के समय में हैं, तो हम अभी सीख रहे हैं और कुछ नया गढ़ रहे हैं, कुछ नया इनोवेट कर रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारे भारत में। जैसे एक है पंजाब नाट्यशाला, अमृतसर में है ये। उसके डायरेक्टर फाउंडर हैं जतिंदर बरार। तो उनका जो पूरा स्टेज है वो रिवॉल्विंग स्टेज है। जी, तो स्टेज में अगर आप सेट लगाते हैं और आपको बस उनका एक साइड दिख रहा है स्टेज का, और जब हम कहते हैं दृश्य परिवर्तन जो हमारे नाटक में होता है, तो उसमें पूरा उनका स्टेज जो है वो घूम जाता है, 360 डिग्री वो घूम जाता है और आपको एक नया दृश्य मिलता है।
हाँ। ओके। बिल्कुल।
और तब तक अगर आपको और कुछ दृश्य चेंज करना है तो पीछे जो बैक स्टेज होता है हमारा नेपथ्य होता है, वहाँ आप कुछ और चेंजेस करते हैं, कुछ और नया डालते हैं, निकालते हैं, जो भी करते हैं, और फिर से उसे घुमा देते हैं।
हाँ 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 हाँ। वाह।
तो आ, मतलब इसके बजाय इसके कि आप ब्लैकआउट करें या आप उसमें टाइम लें या आप आए जाएं, और जो समय जो हम लगाते हैं कि ब्लॉक्स रखना, ब्लॉक निकालना, पेड़ लगाना, कुछ और करना, आप ये दिखाते हैं।
जी। हाँ हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जी। हाँ।
तो ये एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो दर्शकों के लिए बिल्कुल एकदम मैजिकल सी चीज़ हो जाती है कि अरे वाह ये क्या हुआ, ये तो बड़ा सुंदर सी चीज़ देखने को मिल रही है।
बिल्कुल, दर्शकों को एक फ्लो मिलता जाता है मतलब बिल्कुल जी। हाँ बिल्कुल। या सुंदर सी चीज़ देखने को मिल गई।
तो इस तरह से उन्होंने, अच्छा वो इसलिए ऐसा कर पाते हैं, शायद मुझे ऐसा लगा उनके बारे में पढ़ा तो, क्योंकि वो इंजीनियर हैं, इंजीनियर थे, रिटायर्ड हैं, तो इसलिए शायद उनका दिमाग उस तरीके से चलता होगा।
हाँ राइट।
अच्छा, वहाँ पे डक्ट भी हैं।
जी।
ऐसे हम आज बात करते हैं फाइव डी की और I max की, कि आपको वहाँ पे जो सेंसेस हैं उसको भी आपको इवोक करना है, तो क्या करें, तो वहाँ डक्ट लगे हुए हैं, तो जो फ्रेगरेंस है उस सीन का, आप उस डक्ट से उस फ्रेगरेंस को भी डालते हैं।
हाँ हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ हाँ। ओके।
अगर वो कुछ बहुत ही खुशनुमा सीन है तो कुछ उस तरह की खुशबू आप में वो फैलाएंगे।
हाँ। बहुत सुंदर जी जी।
स्प्रिंकलर्स हैं पानी वगैरह डालने के लिए, अगर बारिश हो रही है सीन में तो आपको भी एहसास कराएं कि बारिश हो रही है, तो कुर्सियों के बाजू में यहाँ यहाँ पे ऐसे स्प्रिंकलर्स लगे हैं, तो आप उसके <laughs> मतलब इस तरीके की चीज़ करते हैं वहाँ पे वो।
हाँ हाँ। ओके। हाँ हाँ हाँ। बहुत ही अद्भुत अनुभव जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
अगर हम चाहते हैं कि महिलाएं आएँ आ, हमारे थिएटर में या रंगकर्म करे साथ में। तो बहुत ज़रूरी होता है कि जो लड़के काम करते हैं उस ग्रुप में, अगर मान लो दस में से अगर आठ लड़के हैं तो आठ लड़के ऐसा माहौल बनाएँ आपके संस्था के अंदर कि लड़कियाँ कंफर्टेबल फील करें। सबसे पहली ज़िम्मेदारी, मौलिक ज़िम्मेदारी हमारी ये बनती है लड़कों की कि ताकि लड़कियाँ ज़्यादा से ज़्यादा आएँ। तो ये पहली बात है। दूसरी बात, हाँ लड़कियाँ आ रही हैं, ऐसे आ रही हैं क्योंकि आज लड़कियाँ सिर्फ एक्टिंग करने नहीं आती। आज उनको पता है कि अगर हमको ट्रेनिंग करनी है, सिनेमा में जाना है या फिल्म बनाना है, वेब सीरीज़ करनी है, जो भी करना है, तो ये हमारा एक बहुत अच्छा बेस हो सकता है, फाउंडेशन हो सकता है। तो लड़कियाँ कॉस्ट्यूम डिज़ाइन भी करती हैं आज नाटक के लिए, क्योंकि अब चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा लोग परफेक्शनिस्ट होते जा रहे हैं।
ओके। जी जी।
पहले होता था कि एक ही आदमी सब कुछ कर रहा है, आज लड़कियाँ अलग से जो लाइट है तो लाइट सिर्फ लड़कियाँ ही देख रही हैं।
जी। जी। ओके।
जैसे कि मेरी जो वाइफ हैं सिग्मा उपाध्याय, तो वो खुद उनका उनकी जो लर्निंग है, उनकी जो सीख है, वो लाइट में काफ़ी हुई है।
ओके।
तो वो जब भी हम नाटक करते हैं तो लाइट वही करती हैं, मतलब लाइट डिज़ाइन वही करती हैं, लाइट ऑपरेट वही करती हैं।
हमारा डिपार्टमेंट अभी एम्स के साथ एम्स रायपुर के साथ एक कोलैबोरेशन में ब्रेस्ट कैंसर पे रिसर्च कर रहा है। अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज़ में जाते हैं, जैसे अमेरिका हो गया, इस तरह के जो विकसित देश हैं, वहाँ पे जो महिलाएँ हैं उनमें काफ़ी अवेयरनेस रहता है कि कब हमको डॉक्टर के पास जाना है, स्पेशली ब्रेस्ट कैंसर को लेके।
बिल्कुल। जी।
लेकिन भारत में अभी भी महिलाओं को महिलाओं में एक थोड़ी ऐसी सोच है कि ब्रेस्ट कैंसर को लेके कि हम उनको डॉक्टर के पास जाने में हिचकिचाहट है। मतलब मान लीजिए उनको बहुत पहले ही अगर थोड़ा आइडिया होता है कि हाँ हमें कुछ हम कुछ प्रॉब्लम फील कर रहे हैं या कुछ, तो उनमें थोड़ा अवेयरनेस की कमी है कि डॉक्टर के पास जाने में थोड़ा हिचकिचाते हैं या थोड़े अवेयरनेस मतलब जानकारी की भी कमी है कि बहुत है, बहुत ज़्यादा है कि और, और उनमें थोड़ी जानकारी की कमी होने के कारण कई बार उनको बहुत देर में ये पता चलता है कि हम हमें कुछ ब्रेस्ट कैंसर के सिम्टम्स दिख रहे हैं।
जी जी सर। जी। हाँ सर। और हेजिटेशन तो बहुत ही ज़्यादा है। जी बिल्कुल। हाँ, ये तो है।
हम एक एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एक मॉडल डिज़ाइन कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं।
दोस्तों, हमारे साथ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की फैकल्टी, रिसर्चर्स और स्टूडेंट्स हैं जो हमारे विषय डिजिटल टेक्नोलॉजी और इनोवेशन जेंडर इक्वलिटी में कितना रोल प्ले कर रहे हैं, इस विषय पर अपने विचार व्यक्त कर रहे हैं। तो चलिए जानते हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि डिजिटल टेक्नोलॉजी और इनोवेशन जो है वो किस तरह से रोल प्ले कर रहे हैं जेंडर इक्वलिटी में।
जी, जेंडर इक्वलिटी में जो टेक्नोलॉजीज़ हैं रिलेटेड टू बायोमेडिकल, इन्होंने एक बहुत बड़ा प्रे रोल प्ले किया है। पिछले दस वर्षों में देखा जाए काफ़ी विकसित हुई है टेक्नोलॉजी, जिससे इसको मैं रिलेट करना चाहूँगी हेल्थ केयर से और क्या कहते हैं स्पेशली महिलाओं से जुड़े जो रोग रोग होते हैं, जिनका पहला पहले जब टेक्नोलॉजी इतनी विकसित नहीं थी, तब महिलाओं से जुड़े हुए जो रोग होते थे लाइक ब्रेस्ट कैंसर और यूट्रस कैंसर, इनका पता लगा पाना अर्ली स्टेज में काफ़ी मुश्किल हुआ करता था। तो जब तक ये स्टेजेस काफ़ी बढ़ जाती थी महिलाओं में, तब उनका इलाज शुरू होता था, तब उनको पता चलता था कि हम इससे ग्रसित हैं और फिर डॉक्टर उनका इलाज करना शुरू करते थे और तब तक उनका आखिरी स्टेज आता था और वो मृत्यु के दर पे पहुँच जाती थी। लेकिन जब से ये टेक्नोलॉजीज़ विकसित हुई हैं बायोमेडिकल और इनिशियल स्टेज में कई डिवाइसेस ऐसे विकसित हुए हैं जो उनका अर्ली स्टेज में पता लगा पता लगा लेते हैं। इससे महिलाओं को बहुत ही ज़्यादा हेल्प हुई है।
Biomedical point means health care point of view से तो टेक्नोलॉजी ने वुमेंस को बहुत एम्पावरमेंट प्रोवाइड किया ही है बट साथ ही साथ मीन्स इन केस हम लोग देखते हैं तो मीन्स टेक्नोलॉजी ने वुमेन्स सेफ्टी को भी बहुत हद तक के एनहांस किया है। मीन्स uh, आप जहाँ कहीं भी हैं आप अपने मीन्स uh, आप उस एग्जैक्टली उस जगह के बारे में आपके घर में आप आपको आप जितनों को बताना चाहें आप एग्जैक्टली बता सकती हैं।
जेंडर इक्वालिटी है बहुत सी कंट्रीज़ में, पर मैं ऐसा नहीं बोल सकती कि जो जेंडर इक्वालिटी वो हमारी कंट्री में नहीं है।
जी बिल्कुल।
मतलब एक टाइम था जब थोड़ा सा दबाया जाता था फीमेल्स को, लेकिन आज की डेट में मुझे तो नहीं ऐसा लगता है कि इतना, बल्कि फीमेल्स को बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ भी मिली हैं, प्लस अपॉर्चुनिटीज़ के अलावा उनको बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं।
जी। जी जी। जी।
जैसे सपोज़ मैं अब अ, अ, मेरे लिए ये जो फील्ड है रिसर्च वाली, ये बहुत कन्वीनियंट लगती है मुझे।
हम्म।
अ, मुझे यहाँ पे अ, मतलब ट्रीटमेंट के वाइज़ अगर कहूँ तो हाँ, मुझे कहीं पे भी ऐसा नहीं लगता कि नहीं मुझे कोई स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रहा है because I am a female, या ऐसा भी नहीं लगता है कि मुझे बहुत ज़्यादा परेशान किया जा रहा है।
जी जी।
प्लस कई बार बेनिफिट्स भी, जैसे गवर्नमेंट तो अपनी तरफ से बहुत बेनिफिट्स देती है, आजकल तो प्राइवेट सेक्टर में भी वो लोग बहुत ऑनलाइन, जब से कोविड आया उसके बाद से ये जो ऑनलाइन वर्क फ्रॉम होम चालू हुआ है, ये फीमेल्स के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो गया है, जॉब ऑप्शन।
हम्म हम्म
टेक्नोलॉजी अगर देखेंगे तो वो हर एक फील्ड में मतलब इर्रेस्पेक्टिव ऑफ जेंडर ऑब्वियसली वो जो जिनके लिए एक्सेसिबल नहीं हो पाता है घर से निकलना, चाहे वो डिसेबल्ड हो या वो कोई भी जेंडर के हो, वो घर पे बैठ के आज टेक्नोलॉजी के कारण ऐसी चीज़ें कर सकते हैं जो फिज़िकली एबल्ड या वो लोग भी नहीं कर पाते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो वो एक बहुत अप हैंड बोल सकते अपर हैंड बोल सकते हैं जो टेक्नोलॉजी ने दिया है कि वो ऐसे भी है कुछ फीमेल्स है जो घर में अभी हाउस वाइफ के जैसे हैं, लेकिन उनको फाइनेंशियली इश्यूज़ है।
जी।
सो वो क्या कर पा रहे हैं अभी कि गवर्नमेंट के भी स्कीम से कुछ कि घर पे बैठ के ऑनलाइन ट्रेनिंग लेते हैं वो कंप्यूटर कोर्सेज़ करते हैं एंड अदर कुकिंग कोर्सेज़ कर सकते हैं। सो उससे वो लोग अपने फैमिली को सपोर्ट कर सकते हैं। ये।
जैसा कि मेरे बाकी साथियों ने कहा कि वीमेन जो एम्पावरमेंट है और जेंडर इक्वालिटी वो काफ़ी हद तक हमारे कंट्री में इम्प्रूव हुई है।
जी जी
आ, इन्होंने बात की कि क्या क्या वीमेंस को सुविधाएँ मिली हैं।
जी
मैं उस बारे में बात करूँगा कि वीमेन कैसे एंटर हुई specially in the field of technology.
या जी जी
तो if I am not wrong Sudha Murty was the first engineer who contributed in the engineering field.
ji या
लेकिन उसके बाद से क्यों वो प्रॉब्लम होती थी कि महिलाएँ पहले इंजीनियरिंग में नहीं जाती थीं?
राइट
क्योंकि पहले हमारे पास ऑटोमेशन की सुविधा नहीं थी, पहले हमारे पास ऐसे डिजिटलाइजेशन नहीं था जिससे हम बटन दबा के सारे काम कर सकें।
हम्म जी बिल्कुल बिल्कुल
आज कार को लॉक भी करना है तो आप बटन दबा के कर सकते हैं, घर के सारे अप्लायंसेस भी आप अपने हिसाब से ऑपरेट कर सकते हैं।
बिल्कुल जी
तो कहीं ना कहीं फिज़िकल स्ट्रेंथ में महिलाएँ थोड़ी सी पुरुषों के मुकाबले थोड़ी सी होती हैं, उनका फिज़िकल स्ट्रेंथ ऐसा रहता है कि वो नेचुरल नेचुरल है।
जी जी नेचर है नेचर जी नेचर है
हालाँकि मैं ये मानता हूँ कि मेंटली वो पुरुषों के मुकाबले मुकाबले में वो डबल स्ट्रॉन्ग होती हैं।
जी जी
तो ये जो डिजिटलाइजेशन है, उन्होंने उनको इस चीज़ की फैसिलिटी दी कि आपको हाथ से सारे काम नहीं करने हैं, आपको अपने दिमाग का यूज़ करना है और ऑटोमेशन का यूज़ करके जो काम हमारे लिए बहुत मुश्किल होते थे, जो सिर्फ पुरुष प्रधान वर्क होते थे, वो अब फीमेल्स भी उसको भागीदारी कर रही है, चाहे वो ट्रेन की इंजन चलाना हो, फ्लाइट चलाना हो, या रिसर्च करना हो, या इंजीनियरिंग फील्ड में हो।
राइट बिल्कुल हाँ
और आज के डेट में तो महिलाएँ इनफैक्ट कॉम्बैट फोर्सेस में भी जा रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
So I think it's very positive sign for our country.
Ji
Technology जो है वो हर किसी के लिए इरिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर टेक्नोलॉजी ने हर एक वर्ग के लिए अपनी अपनी भूमिका निभाई है।
जी जी बिल्कुल
आप चाहे महिलाओं की बात करें या पुरुषों की।
जी
और जैसे हम मेडिकल फील्ड की बात कर रहे हैं तो जो डायग्नोसिस प्रोसेस महिलाओं के लिए बेनिफिशियल हुए हैं, उसी तरह से पुरुषों के लिए भी टेक्नोलॉजी ने अपना योगदान दिया है उनके भी अर्ली डिटेक्शन के लिए।
जी
लाइक प्रोस्टेट कैंसर या जो भी उनके अंगों से रिलेटेड बीमारियाँ हैं, उनके लिए भी टेक्नोलॉजी ने अपना बहुत ज़्यादा योगदान दिया है।
हाँ। जी
तो टेक्नोलॉजी इन जनरल एक ह्यूमन रेस को इरिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर एम्पावर कर रही है।
राइट
मैं सबसे पहले तो ये बोलना चाहूँगा कि पहले ये सुनाई देता था कि हर कामयाब आदमी के पीछे औरत का हाथ होता है, लेकिन अब ऐसा हो गया है कि हर कामयाब औरत के पीछे भी आदमी का हाथ होता है। ये एक सपोर्टिव मैकेनिज़्म हमारे बीच बन चुका है कि हम आप एक दूसरे के सपोर्ट से ही हम जेंडर इक्वालिटी का ये आज के डेट में इतना सबसे बेस्ट उदाहरण हमारे बीच स्थापित हो रहा है कि हम एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं और हम एक दूसरे से हम एक दूसरे को साथ लेके चल रहे हैं।
एक एक बाप अपनी बेटी को सपोर्ट कर रहा है, एक पति अपनी पत्नी, एक पत्नी को सपोर्ट कर रहा है, सेम उसी तरह पत्नी अपने पति को सपोर्ट कर रही है। तो धीरे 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 करके चीज़ें इतनी बदल चुकी हैं कि आज हर फील्ड में, चाहे वो टेक्नोलॉजी फील्ड हो या मेडिकल फील्ड हो, हर चीज़ में एक दूसरे को पति और पत्नी, मेल फीमेल एक दूसरे को एग्जैक्टली सपोर्ट कर रहे हैं, जिससे एक एक अच्छे समाज का निर्माण हो सके।
Hey girls! Hi, congratulations! आज तो पार्टी चाहिए। पहले चैंपियन के साथ सेल्फी लेंगे।
आइडिया, यही करते हैं पार्टी।
पिज्जा पार्टी। ये चल अपना कार्ड और पिन दे।
मेरे कार्ड की डिटेल्स मैं खुद ही डालूँगी। आरबीआई कहता है अपना पिन, ओटीपी, सीवीवी या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी के साथ शेयर ना करें। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें।
बाय गर्ल्स, कहाँ जा रही है? सुना नहीं, नो शेयरिंग।
आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
हमारा डेजर्ट आ गया पर हमारी चैंपियन नहीं आई अब तक। बिल भरने के पहले तो आएगी ना।
सो गर्ल्स, क्या हो रहा है?
बिल हो रहा है।
चल अपना कार्ड दे।
पिन दे। हैं?
आरबीआई कहता है अपना पिन, ओटीपी, सीवीवी या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी को ना दे। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने ही कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें। हाँ, ये खाने की चैंपियनशिप थी क्या? आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
हाय मॉम, फिर से शॉपिंग?
बाबूजी, आपने इसे बिगाड़ के रखा।
लिमिट में करो तो कुछ बुरा नहीं होता है।
बिना लिमिट शॉपिंग करेगी आपके कार्ड पे एड ऑन जो है।
मैंने तो कार्ड पे लिमिट सेट कर दिया। अच्छा, इसके फायदे ये हैं कि रिस्क कम हो जाता है और अगर फ्रॉड भी हुआ तो तुरंत बैंक को बोल दीजिए, नुकसान कम।
दादू, नेक्स्ट टाइम ये pink dress.
You are the limit.
Limit तो सेट है। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
जेंडर इक्वलिटी का रोल तो आज के डेट पे हर फील्ड में है और जो आर्ट की फील्ड है उसमें देखिए पुराने ज़माने में क्या था कि आर्ट में हम आर्ट एंड क्राफ्ट में हम लड़कियों को ही भेजते थे। लड़कियाँ घर पे रहती थी, रंगोली बनाती थी, पेंटिंग बनाती थी, घड़े वगैरह पॉटरीज पेंट करती थी, ये सब आर्ट का फॉर्म था और लड़कों को बेसिकली हम बाहर काम करने भेजते थे। लेकिन आज वो चीज़ नहीं है। आज जो एक सोशल मीडिया है, टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप हो गई है,
इससे हम देश विदेश की सारी खबरें, देश विदेश के आर्टिस्ट के बारे में हम जानते हैं। तो हम जानते हैं कि दूसरे देशों में आर्ट के फ़ील्ड में जेंडर इक्वालिटी है। वहाँ जितनी लड़कियाँ इन्वॉल्व्ड हैं, उतने ही लड़के भी इन्वॉल्व्ड हैं। तो वो चीज़ अब हमारे इंडिया में भी आ गया है। इंडिया में भी बहुत है मतलब I think आज के डेट पे इक्वल है लड़के और लड़कियाँ आर्ट के फ़ील्ड में। जितना लड़कियाँ प्रोग्रेस कर रही हैं, उससे भी ज़्यादा लड़के प्रोग्रेस कर रहे हैं। तो आज हर फ़ील्ड में मतलब जिनको हम सिर्फ़ लड़कियों के लिए रिज़र्व रखते थे, पेरेंट्स बोलते थे लड़कियों को गाना सीखना है और लड़कियों को डांस सीखना है, आर्ट एंड क्राफ्ट सीखना है, उन सब फ़ील्ड में आजकल लड़के भी इक्वली पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
मेडिसिन में सबसे पहले सबसे कॉमन चीज़ जो हम देखते हैं, नोटिस करते हैं, वो एम बी बी एस की शुरुआत से ही हो जाता है कि लड़के गाइनी ऑप्स की फ़ील्ड को बिल्कुल अवॉइड करना चाहते हैं, जो कि पहले था।
जी। ओके।
अब थोड़े बहुत अवेयरनेस हो गया है, उनकी इंटरेस्ट बढ़ गया है लड़कों का भी इस फील्ड में।
हम्म। अच्छा, आप कह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी का इम्पैक्ट पड़ा है क्योंकि लड़कों ने टेक्नोलॉजी के थ्रू ये जाना कि भाई gynaec is not a field की जिसमें वो जा नहीं सकते हैं, तो वो अवेयरनेस उनमें आई है।
हाँ, ये बिल्कुल आई है।
जी।
इसके अलावा जो जनरल पॉपुलेशन के लोग हैं, जो आम लोग हैं, उनमें भी अ, पहले बहुत
जी, जी, जी। एक कॉन्शियसनेस रहती थी।
कॉन्शियसनेस थी, जो कि अब धीरे धीरे करके दूर हो रही है, क्योंकि अब पहले क्या था, कोई भी प्रॉब्लम है तो आपको सिर्फ डॉक्टर से जाके ही पूछना है कि ये प्रॉब्लम क्या है।
हाँ, हाँ। जी, बिल्कुल। हाँ।
अब क्या है, कोई प्रॉब्लम आती है तो लड़के या लड़कियाँ जो भी पहले उसको इंटरनेट पे सर्च करते हैं, उनको आजकल सोशल मीडिया पे इतने कंटेंट्स हैं जो कि वो देखते हैं और उसके बारे में अवेयर होते हैं।
जी।
तो अगर उन उनको लगता है कि उनमें वो जो प्रॉब्लम्स उन्होंने देखी हैं या जो आ, उनको लगता है शायद उनके अंदर हैं, तो अब उनको उसके लिए अवेयर हो गए हैं, तो अब वो जाएंगे डॉक्टर के पास कि हाँ मेरे को ये प्रॉब्लम है।
जी, बिल्कुल। जी। जी।
अब उसके लिए इस वजह से बहुत एडवांसमेंट भी आ रही है।
राइट। सीमा जी, आप जैसे साहित्य के क्षेत्र में हैं तो हम जानना चाहेंगे कि टेक्नोलॉजी जो है साहित्य के क्षेत्र में किस तरह से हेल्पफुल हो पा रही है?
जी। अ, देखा जाए तो अ, जो टेक्नोलॉजी है उसका असर महिलाओं पे बहुत ज़्यादा हुआ है, क्योंकि हम पहले थे अपनी बातों को दूसरे तक पहुँचा नहीं पाते थे। जब से हम हमको ये टेक्नोलॉजी, इंटरनेट और बहुत सारे जो सोशल मीडिया के जो मिले हैं हमको माध्यम, उससे हम अपनी बातों को दूसरे तक पहुँचा सकते हैं। हम क्या सोचते हैं नारियों के लिए, हम क्या कर सकते हैं, अपने घर में क्या कर रहे हैं, ये सब सारी चीज़ें हम अपनी रचनाओं को या हम जो कर रहे हैं समाज के लिए जो कर रहे हैं, वो पहले सीमित रहता था। लेकिन आजकल ये सोशल मीडिया और जो जितने हमको संचार माध्यम से मिला है जो हमको सहयोग, उसी के बल पे ख़ासकर मैं अपना अनुभव बताना चाहूँगी कि मैं 20-25 वर्षों से अपना लेखन कार्य में थी, लेकिन वो केवल मेरा पत्रिकाओं तक ही सीमित था। लेकिन जब से मैंने ये इंटरनेट के माध्यम से और अपने ब्लॉग के माध्यम से, यूट्यूब है या फिर व्हाट्सएप है, इन सभी चीज़ों के माध्यम से मैंने बहुत तरक्की की है। और आज मैं इतने सारे संगोष्ठी में शामिल होती हूँ। अभी मैं दो अंतर्राष्ट्रीय नेपाल और मलेशिया में जाके साहित्यिक संगोष्ठी करके आई, तब मुझे अनुभव हुआ कि हम ये सब हमको आगे बढ़ाने में, महिलाओं को खासकर आगे बढ़ाने में सोशल मीडिया और ये जितने भी हमारे ये कहा जाए टेक्निकल, ये सभी चीज़ों ने बहुत ही सहयोग किया है। अगर ये नहीं रहता तो हम फिफ्टी परसेंट ही आगे बढ़ते और आगे बढ़ाने में बहुत ही ये महत्वपूर्ण हमारे लिए रहा है। नारी हूँ मैं, बेटी जन्म लेकर इस दुनिया में आई हूँ। नारी हूँ मैं, बेटी जन्म लेकर इस दुनिया में आई हूँ। पहले पत्नी बनी, फिर माता बनी जहाँ की। भले नारी हूँ मैं, पर भले रूप मेरे अनेक हैं। और वात्सल्य स्नेह दया भाव आंचल में मेरे, वात्सल्य दया भाव आंचल में मेरे। और एक मेरी और पंक्तियाँ हैं कि ना पूछो कि मंजिल कहाँ है मेरी, ना पूछो मंजिल कहाँ है मेरी, अभी तो चलने का इरादा किया है, अभी तो चलने का इरादा किया है। ना हौसला हारूँगी मैं उम्र भर, ना हौसला हारूँगी मैं उम्र भर, ये किसी और से नहीं खुद से वादा किया है, खुद से वादा किया है।
हमारे साथ हैं पूनम घई और शोभा विश्वकर्मा। पूनम घई और शोभा जी, आपका स्वागत है हमारे शो में।
Thank you so much.
जी, तो जैसे कि पूनम जी हैं वो हाउसवाइफ हैं, लेकिन धीरे-धीरे वो अपना बिजनेस भी एस्टेब्लिश कर रही हैं।
जी।
तो कैसे टेक्नोलॉजी ने उनको मदद की है, चलिए उनके ही उससे सुनते हैं।
हम्म। जैसे मेरे हस्बैंड को गए हुए चार साल हो गए। पहले तो मैं अकेली थी, मगर यही मुझे बहुत हेल्प करी टेक्नोलॉजी। मतलब मेरी दो बेटियाँ हैं जो बाहर पढ़ती हैं, एक बेंगलोर और दूसरी वनस्थली जयपुर।
जी।
बड़ी वाली प्रोफेसर है और छोटी वाली एडवोकेट में है। तो यही मुझे हेल्प मिली इसी से ही और मैं आगे बढ़ी और अपना छोटा बिजनेस डाली हूँ आठ नौ दुकानों का जो रेंट पे चलती हैं।
शोभा जी, हम आपसे भी जानना चाहेंगे कि आपकी लाइफ में टेक्नोलॉजी का कैसा रोल रहा है?
मेरे में तो बहुत रहा है क्योंकि हम लोग क्लब वगैरह में या thank you service में बहुत रहे हैं सोशल वर्क में।
जी। ओके।
तो अभी फ्री हो गए हैं क्योंकि रिटायरमेंट हो गया है तो अब मैं ये टेक्नोलॉजी से कुछ घर बैठ के आप योगा सिखाना है या कुछ आपको सिलाई कढ़ाई करना है या कुछ आपको कुकिंग का है, बेकरी का है, एवरीथिंग आप जो है ना टेक्नोलॉजी से आप कर सकते हो।
जी। जी।
उसमें शिक्षा सब कुछ दे सकते हो।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लड़कियों को शिक्षित बनाना चाहिए। शिक्षा सबसे पहले ज़रूरी है, तभी वो लड़कियाँ जो है ना आगे काम कर सकती हैं हर फील्ड में।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
पढ़ाई सबसे पहले आपको, वही सबसे बड़ा उनका हथियार कह लो, अस्त्र कह लो, <laughs> वेपन कह लो, जो भी कह लो, वो हर हर फील्ड में उनको आगे बढ़ाना चाहिए।
जी।
टेक्नोलॉजी से कह के हम बिजनेस भी कर सकते हैं, स्वावलंबी जो कुछ भी। तो आजकल गूगल पे सब कुछ है, आप सीख करके भी आप घर में बैठ के कुछ भी कर सकते हो बिजनेस।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपने विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े हुए व्यक्तियों के विचारों को सुना और मैं उम्मीद करती हूँ कि अब आप टेक्नोलॉजी और इनोवेशन का भरपूर इस्तेमाल करते हुए विभिन्न क्षेत्रों में अपना योगदान जरूर देंगे। धन्यवाद।